Hero Honda में HSRP registration का full process आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ और भी गाड़ियों का registration process की वीडियो आप को चैनल पे मिल जाएगी जिस गाड़ी का वीडियो चैनल पे नहीं मिलेगा आप कमेंट कीजेगा मैं वीडियो बनाने की कोसिस करूँगा और फ्रेंट से जो भी डा एचसरपी यूपी ओपेन करने के बाद फर्स्ट साइट आती है बुक मैं एचसरपी इसके ज़स नीचे ट्राइक योर अडर और शेडूल अपॉइंटमेंट बुक मैं एचसरपी जैसे क्लिक करते हैं दो आप सारा आते हैं high security number plate का और only color sticker का तो high security number plate पे जैसे क्लिक करते ह इसके फर्स्ट में आप अपनी गाड़ी यहां से स्लेट कर लीजिए तो अभी हम two wheeler पे क्लिक कर देते हैं इसके जेस्ट नीचे आपको अपनी company select कर लेनी हो जिस company आपकी गाड़ी है तो अभी हम hero honda पे क्लिक करते हैं then यहां से state अपना select कर लेना होगा उसके बाद vehicle class private है या commercial प्राइवेट पे क्लिक करना होगा उसके बाद यहां से fuel type पेट्रोल two wheeler में पेट्रोल लगता है उसके बाद step 5 में यहां से motorcycle और scooter का तो motorcycle कभी बनवा रहे हैं तो motorcycle क्लिक करेंगे उसके बाद यहां से next कर देते है इस step 6 में पहुंचते हैं यहां से भारस stage में आपकी यहां से स्लेक्ट कीजिए तो यहां से mbs3 and others क्लिक करते हैं उसके बाद देन आपको वीकल रिष्टेशन डेट जीस तारी को आपकी गाड़ी निकली थी उसके बाद रिष्टेशन नंबर गाड़ी का नंबर डालना होगा चेचिस नंबर आखरी पाचंग इंजन नंबर भ होगा और सी अप्लोड हो जाती है अब इसके जेक्ट नीचे आपको गाड़ी माली का नम और नम में लिखना होगा इमेल आइड़ी और और नंबर मीन मोबाइल नंबर इमेल आइड़ी और मोबाइल नंबर आप कोई भी दे सकते हैं उसके बाद बिलिंग एड्रेस में यहां से अपनी सिटी डेटर फिल करने के बाद सिंपली आपको यहां से नेक्ट कर देना होगा नेक्स्ट होते ही स्टेप सेवन में आप पहुंचते हैं डेलेवरी के अप्सन में ओनली एडिसनल 125 रच होम डिलेवरी पे आपको 125 रुपए चार्श देना पड़ेगा यहां पर आप लिक करते हैं आप यहां से जोंडे कर सकते हैं कि आपकी अर्य में हम डिलेवरी अब लेवर्य लेवल है की नहीं है पिन कडाल के जैसे हमने चेक एवलेबिल्टी भी क्लिक किया है आप देख सेखते हैं करेंटली सर्विस इस नाट अबलेबल ता आप सहर का डालेंगे तो हो सकता है पिन कोड यह अवलेबल दिखे तो हम बैट चलते हैं वहाँ पर डिलर अपॉइंटमेंट पर जैसे क्लिक करते हैं आपके पास इस तरह का इंटरफेस आता है देलर अपॉइंटमेंट तो यहां पे आप को फिरिस permit चाहां की हो अप यूपी स्टेट की आप अभी प्रजन्ट einen पे जहां है आप यहां ते क्लिक करके वह अलाई स्टेट जो है यहां पर सिटी जो है सेलेट कर लिजिए जैसे कि हम यहां से परियागराज सेलेट कर लिते हैं अभी मैं अगर परताब गड़ में होता तो यहां से परताब गड़ सेलेट कर लिता फिलाल भी मैं परियागराज में परियागराज सेलेट क उसके बाद फ्रेंस यह जो आपको डेट दिख रहेगी 18.12.2020 तो यह अब लेबल डेट है आपको इस तारीक पो यहाँ पर जाना होगा नमबर प्लेट लगवाने के लिए डेलर के पास ते यहाँ से आपको confirm डेलर पर क्लिक करना होगा देन यह नेक्ट पर ले जाएगा आपको थोड़ा साइड स्लो है अब यहाँ से फिर्णस आप देख सकते हैं confirm डेट दिसंबर तो यहाँ से आप अपने हिसाब से अपनी डेट सेलेट कर लिजिए जो पीली पटी है यह जो है पीलर डेट है यह छुट्टी है ब्लैक जो है यह अब लेबल है तभी हम अठराई रने देते हैं उसके बाद आपको confirm टाइम यहाँ से टाइमिंग आप देख सकते हैं जो अब लेबल अपनी हिसाब से अप सेलेट कर लिजिए अब ही हम 12 से दो कर देते हैं उसके बाद देन आपको यहाँ से confirm प्रोशीट पे क्लिक करना होगा अब फ्रेंस आता है यहाँ पर step 10 में booking summary अगर सारा detail आपका यहाँ से fill up सही हुआ है तो आपको यहाँ से confirm प्रोशीट पे क्लिक कर देना होगा देन step 11 में आप पहुंचते हैं payment pay तो verify details and pay आप यहाँ से नाम देख सकते हैं mobile number, address देख सकते हैं उसके बाद friends आपको OTP और SMS जिस number पे चाहिए अगर वो पुछला वाला ही सेम है तो आपको इस पे क्लिक करना होगा एंड पैमेंट में ओछलों आप आजाते हैं यहाँ से अगर walletпон पे आप से Trungön करते हैं उसके बाद पर देखते हैं यहाँ चांटीनियू सेंड़कल पर क्लिक करते हैं चाहरा है तो हमको UPI फ़न पर पर से करना होगा इसके बाद यहां से आपको क्लिक कर देना होगा होगा दिन फॉपर एबीक नहीं करना करना होगा अब यहां से आप करके इसको फार्म को प्रिंट कर लीजिए इस तरह का कुछ इसका एक इंटरफेस अब नंबर प्रेट लगवाने के लिए आपको फ्रेंट से डीलर के पाश अपॉइंट मेंट के दिन टाइम पे जाना होगा गाड़ी की यारसी गाड़ी और रिशिप्ट लेकर वहां पे डी किसी नेक्ट वीडियो में जैहिंद वंदे मातरम